Welcome to RADHA VALLABH GROUP OF INSTITUTIONS. आज हम लोग TDEP का फर्स्ट लेक्चर शुरू करने जा रहे हैं और transmission and distribution of electrical power जो सब्जेक्ट है, सबसे पहले इसका हम लोग सिलेबस देख लेते हैं एक बार, बाकी चीज़ें हम लोग शुरू करेंगे सिलेबस देखने के बाद। तो आप लोग एक चीज़ जान लीजिए, जो हमारा सिलेबस है TDEP का, उसमें हमें केवल पाँच यूनिट्स पढ़ने हैं, जैसा कि आप लोग को स्क्रीन में दिख रहा होगा। पहला यूनिट जो है वो Transmission सिस्टम है, दूसरा यूनिट जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, तीसरा सब स्टेशंस, चौथा है पावर फैक्टर, पांचवा है रेवेन्यू एंड एनर्जी लॉस। ठीक है, इन सभी यूनिट्स के इंटरनल जितने भी टॉपिक्स हैं हम लोग सबको एक एक बारी बारी से क्लियर करेंगे और समझेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग शुरू कर लेते हैं Transmission सिस्टम से, जिसके इंटरनल हम लोग को layout of transmission system, selection of voltage for S T and L T lines, advantages of high voltage for transmission both A C and D C, ये सारे टॉपिक्स क्लियर करने हैं। ठीक है, तो चलिए एक बार आप लोग देख लीजिए सही से आप लोग के सिलेबस में क्या-क्या है। बाकी चीज़ें सब पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, इसलिए आप लोग सिलेबस देख लीजिएगा। जो हम शुरू करने जा रहे हैं उसका सिलेबस आप लोग को बता दिया गया है ये। ठीक है, और बाकी जब और किसी जिन बच्चों के पास नहीं है सिलेबस उनको हम व्हाट्सएप पे सेंड कर देंगे, उनके पास वो देख लेंगे उससे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं Transmission सिस्टम से। सबसे पहले हम लोग जानेंगे component of electrical supply system, यानी हम लोग पावर सिस्टम के बारे में पढ़ रहे हैं कि किस प्रकार से Transmission और डिस्ट्रीब्यूशन होता है। देखिए, वैद्युत ऊर्जा को उत्पन्न करने से लेकर उपभोक्ता तक, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी जब हमारी जनरेट हो जाती है तो उसको जनरेशन के बाद जनरेशन के बाद उसको किस प्रकार से किन किन माध्यमों से होकर गुजरना पड़ता है, तब जा कर के वो उपभोक्ता के पास पहुंचती है, यानी कंज्यूमर्स के पास पहुंचती है। ठीक, तो इनको जो है इन्हें चार भागों में बांटा गया है। पहला जो है आपका जनरेटिंग सिस्टम है, दूसरा Transmission सिस्टम है, ठीक है, और तीसरा जो है आपका ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, चौथा यूटिलाइजेशन सिस्टम है। यानी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होने के बाद, ठीक, जब हमारी बिजली बन जाती है उसके बाद उसे हम ट्रांसमिट करते हैं। ठीक है, जनरेशन हो जाता है इलेक्ट्रिसिटी का, तो उसके बाद उसे हम ट्रांसमिट करते हैं, यानी Transmission सिस्टम के माध्यम से उसको ट्रांसमिट किया जाता है। फिर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, उसके बाद उसका यूटिलाइजेशन सिस्टम होता है। तो इन्हीं चारों जो आपके पार्ट्स हैं, यानी जनरेशन, Transmission, डिस्ट्रीब्यूशन और यूटिलाइजेशन, यही चारों जो हैं आप लोगों के पूरे इस सब्जेक्ट का बेस्ड है, ठीक है। इन चारों के बारे में ही आप लोग को पूरा जो आपका सिलेबस है, पूरा सब्जेक्ट है, इन्हीं सब के बारे में पढ़ना आपको। तो एक एक करके सबसे पहले आज हम ये जान लेते हैं कि इन चारों का मतलब क्या होता है, यानी जनरेटिंग सिस्टम क्या होता है, Transmission सिस्टम क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या होता है और यूटिलाइजेशन सिस्टम क्या होता है, ठीक है। इसके बाद जब हम इन चारों का अर्थ एक बार आप लोग जान लीजिए, उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं इसका जो सिलेबस में जो टॉपिक्स हैं उसको लेकर के, ठीक। तो देखिए, जो हमारा जनरेटिंग सिस्टम होता है उसका मतलब क्या होता है? जनरेटिंग सिस्टम यानी विद्युत जनन, इलेक्ट्रिक जनरेशन से है। इसका तात्पर्य विद्युत के उत्पादन से है, यानी जो आप लोगों ने पावर प्लांट का नाम सुना होगा, जैसे थर्मल पावर प्लांट होता है, डीजल पावर प्लांट होता है, हाइड्रो पावर प्लांट होता है, इन प्लांट से जो बिजली बनती है हमारी, ठीक है, तो जो जनरेशन हो जाता है बिजली का, तो विद्युत जनन का तात्पर्य जो होता है वो विद्युत के उत्पादन से है। व्यावसायिक स्तर पर विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कोल यानी कोयला, वाटर तथा परमाणविक ईंधन यानी एटॉमिक फ्यूल जैसे यूरेनियम, थोरियम, प्रोटेनियम इत्यादि से किया जाता है। जनरेशन सिस्टम या पावर हाउस इसे कहते हैं या पावर प्लांट के नाम से भी इसको जानते हैं, जहाँ जनरेशन होता है बिजली का, उस पूरे सिस्टम को हम लोग पावर प्लांट के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये निम्न प्रकार के होते हैं, जैसे डीजल पावर हाउस होता है, इसको डीजल पावर प्लांट भी बोलते हैं, पावर हाउस को पावर प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। तो diesel power house, hydro power house, thermal power house, atomic power house और सोलर पावर हाउस। तो ये जो आपके पावर प्लांट्स दिख रहे हैं, ये पावर हाउस जो है ये आपका एक सब्जेक्ट है पावर प्लांट, उसके इंटरनल आप लोग इन सब के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे कैसे कौन सा प्लांट किस तरीके से वर्क करता है, ठीक। यहाँ आपको प्लांट्स कैसे वर्क करता है ये नहीं पढ़ना है, इसमें केवल जानकारी के लिए आप लोग को बता दिया गया है कि ये सारे पावर प्लांट्स होते हैं और इनसे बिजली का उत्पादन होता है। तो आप लोग को बेसिकली जनरेशन क्या होता है इसका आ, मतलब समझ में आया होगा, यानी जनरेशन का मतलब सीधा सीधा है कि विद्युत का उत्पादन, ठीक, किसके माध्यम से, प्लांट्स के माध्यम से जो होते हैं। तो जनरेटिंग सिस्टम किसे कहते हैं, विद्युत जनन का तात्पर्य विद्युत के उत्पादन से है, ठीक। अब हम लोग बात कर लेते हैं, पहला तो जनरेटिंग सिस्टम समझ में आ गया होगा आप लोगों को, मतलब इसका मतलब क्या होता है ये समझ में आ गया होगा। और दूसरी बात हम लोग कर लेते हैं Transmission सिस्टम की, इसका क्या मतलब होता है, इसका तात्पर्य विद्युत को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजना होता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, Transmission सिस्टम और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम दोनों सुनने में ऐसे एक से ऐसे लगते हैं कि बांटने से ही मतलब होता है, लेकिन इन दोनों का जो अर्थ होता है अलग-अलग है। जो हमारा Transmission सिस्टम होता है इसका अर्थ होता है कि इलेक्ट्रिसिटी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक केवल भेज, भेजते हैं, ठीक है? इनके बीच कोई ब्रांच नहीं होता है, कोई कनेक्शन नहीं होता है, कोई इस Transmission लाइन के माध्यम से अपने घर में कनेक्शन नहीं ले सकता है। ये ये कनेक्शन जो होता है, ये जो लाइन होती है Transmission लाइन, ये केवल इलेक्ट्रिसिटी को भेजने के लिए होती है, ठीक है? तो इसका मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजना। यह दो भागों में तथा दो प्रकार की लाइन द्वारा किया जाता है। पहला जो होता है प्राइमरी Transmission लाइन, ठीक। प्राइमरी Transmission लाइन में कौन कौन से माध्यम होते हैं, ओवरहेड लाइन कंडक्टर द्वारा या अंडरग्राउंड लाइन केबल द्वारा। सेकेंडरी Transmission जो इसमें होता है उसको भी ओवरहेड लाइन कंडक्टर द्वारा करते हैं ट्रांसमिट और अंडरग्राउंड लाइन कंडक्टर द्वारा ट्रांसमिट करते हैं। थर्ड जो हमारा है वो है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसका मतलब क्या होता है, विद्युत ऊर्जा को उपभोक्ता में उसकी आवश्यकता अनुसार बांटना, ठीक है। जब हम ट्रांसमिट कर लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, तो ट्रांसमिट करने के बाद उसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ट्रांसमिट करने के बाद जब वो रिसीविंग स्टेशन में पहुँच जाता है, जो वोल्टेज हमारे रिसीविंग स्टेशन में पहुँच जाता है, तब उस वोल्टेज को हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से गाँव में या उपभोक्ता जिनको लाइट की ज़रूरत होती है वहाँ तक हम लोग उसको पहुँचाते हैं। वो जो सिस्टम होता है वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंतर्गत आता है, ठीक है। और लास्ट जो आप लोगों का है वो है यूटिलाइजेशन सिस्टम। इसका मतलब होता है विद्युत ऊर्जा का विभिन्न उपभोक्ता के लिए उपयोग करना, ठीक। अलग-अलग कंज्यूमर्स को अलग-अलग टाइप्स के कनेक्शन की जरूरत पड़ती है, तो कैसे कैसे कनेक्शन हमें देने पड़ते हैं, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। ये आप लोग का जो होगा वो यूटिलाइजेशन सिस्टम के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो ये तो रहा आप लोगों का बेसिक कि जनरेशन क्या होता है, Transmission क्या होता है और डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं जो हमारा मेन आपका जो सब्जेक्ट है Transmission एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इसके जो हमारा पावर सिस्टम पूरा होता है, जैसे जनरेशन होता है, जनरेशन से लेकर के कंज्यूमर तक जो हमारी लाइन पहुंचती है, जो कनेक्शन होता है, इन सबको एक ब्लॉक डायग्राम के माध्यम से, ये ब्लॉक डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग के हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। और ये जो ब्लॉक डायग्राम है इसको अगर आप समझ लेते हैं तो आप पावर सिस्टम को समझना आप लोग के लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझिएगा और इनमें से जो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी उनको आप ज़रूर पूछिएगा, ठीक है। अगर आप पूछेंगे तो आपका डाउट क्लियर होगा और नहीं पूछते हैं तो मुझे भी नहीं पता चलेगा कि आपको कोई कौन सी चीज़ समझ में आ रही है, कौन सी समझ में नहीं आ रही है, ठीक। मैं तो बता दूंगी आपको, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि जो चीज़ें आपको ना समझ में आए, कोई भी पॉइंट, कोई भी चीज़ हो इसमें से जो चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं उसको आप ज़रूर पूछिएगा एक बार, ठीक है। तो हम लोग शुरू करते हैं। इसका जो ब्लॉक डायग्राम है इसको सिंगल लाइन डायग्राम बोलते हैं पावर सिस्टम का, ठीक है। Electrical design of lines, single line diagram of power system. तो ये जो हमारा ब्लॉक डायग्राम है ये इसके बारे में हम लोग आप पढ़ेंगे। इसके पहले जो आप लोगों ने जनरेशन पढ़ा, जनरेशन का मतलब क्या होता है, Transmission का मतलब क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, इन सभी का एक जो पावर सिस्टम होता है इनमें एक सिंगल लाइन डायग्राम के माध्यम से इसको समझाने की कोशिश की गई है। तो देखिए सबसे पहला हमारा काम क्या होता है, बिजली का उत्पादन करना, ठीक।
तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं generating generating sorry generating station का सिंबल बना हुआ है। यहाँ पे जो ये जो सिंबल बना हुआ है वो एक अल्टरनेटर का सिंबल बना हुआ है, ठीक। तो ये अल्टरनेटर यानी कि जहाँ से हमको बिजली मिलती है, जहाँ से बिजली का उत्पादन होता है, ये सिंबल हमारा यहाँ बना हुआ जनरेटिंग सिस्टम का। तो जनरेशन हुआ बिजली का, बिजली का जनरेशन हुआ वो इलेवन के पे हुआ, ठीक। यहाँ पे आप लोग जो चीज़ें हम बता रहे हैं समझने की कोशिश कीजिएगा, समझिएगा। इसके बाद हम लोग एक एक टॉपिक पे से बात करेंगे और जो चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी उसको भी आप पूछिएगा। तो सबसे पहले इसके जो कंपोनेंट्स हैं उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। इसमें कई सारी चीज़ें हैं जो आप लोग को जाननी है और एक एक करके बताया भी जाएगा। तो सबसे पहले इसके कंपोनेंट्स के बारे में जान लेते हैं और ये जान लेते हैं कि किस प्रकार से वर्क करता है ये सिस्टम, ठीक है। तो जनरेटिंग सिस्टम, जनरेटिंग स्टेशन जो होता है वहाँ पर हमारा इलेवन इलेवन के वी बिजली जनरेट हुआ, ठीक। अब इस इलेवन के वी बिजली जो हमारा जनरेट हुआ है उसको हमें कंज्यूमर तक, जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन होता है वहाँ तक पहुँचाना होता है, ठीक। तो वहाँ तक पहुँचाने के लिए, क्योंकि दूर दूर गांव होते हैं, उन सभी गांवों में बिजली पहुँचाने के लिए हमें Transmission की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि जब हम जो बिजली उत्पादित करते हैं उसको डायरेक्ट हम कंज्यूमर तक नहीं पहुंचा सकते हैं, ठीक है। तो कंज्यूमर तक पहुंचाने के से पहले कई सारे सिस्टम होते हैं, उसको देख लेते हैं हम लोग। तो उस सिस्टम में सबसे पहला जो है आप लोग का जनरेटिंग स्टेशन आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इलेवन के we generate हुआ, आप लोग ये ध्यान रखिएगा, इसे हमारा जनरेटिंग सिस्टम है। जनरेटिंग सिस्टम पे क्या हुआ, पावर प्लांट से क्या हुआ, हमको इलेवन के वी बिजली मिल गई, ठीक। ग्यारह हज़ार किलो वोल्ट की बिजली हमको यहाँ, किलो वोल्ट क्या है, इलेवन के वी, यानी ग्यारह हज़ार वोल्ट, इलेवन किलो वोल्ट है, इसको वोल्ट में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार वोल्ट हो जाएगा, यानी ग्यारह हज़ार जनरेशन हुआ यहाँ बिजली का। अब इस ग्यारह हज़ार वोल्ट को हम क्या करेंगे, यानी इलेवन के वी को क्या करेंगे, आगे ट्रांसमिट करते हैं। ये आपका प्राइमरी Transmission के माध्यम से हम क्या करते हैं, इलेवन के वी को वन थर्टी टू के वी में स्टेप अप ट्रांसफार्मर के माध्यम से इसको कन्वर्ट करते हैं। स्टेप अप ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, ये लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे इलेवन के वी को हमने क्या किया, वन थर्टी टू के वी में कन्वर्ट करके आगे ट्रांसमिट किया। यानी जो प्राइमरी Transmission होता है वो किस पे होता है, प्राइमरी Transmission में क्या होता है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर का यूज होता है। यहाँ पर इलेवन के वी को वन थर्टी टू के वी में कन्वर्ट करके आगे ट्रांसमिट किया जाता है, लाइन को आगे भेजा जाता है। और अब क्या हुआ कि इलेवन के वी को हमने वन थर्टी टू के वी में स्टेप अप किया, स्टेप अप ट्रांसफार्मर के माध्यम से। इसके बाद आगे जब हम लोग इस लाइन को भेजते हैं वन थर्टी टू को, तो वन थर्टी टू के वी को फिर हमने थर्टी थ्री के वी में स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के माध्यम से कन्वर्ट कर दिया। यानी कि वन थर्टी टू के वी को हमने किसमें कन्वर्ट किया, थर्टी थ्री के वी में। किसके माध्यम से, स्टेप अप ट्रांसफार्मर के माध्यम से, सॉरी स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के माध्यम से। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, ये हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करता है। आप लोगों ने ट्रांसफार्मर पढ़ा होगा, उसमें आप लोगों को पता होगा, ठीक है। बाकी चीज़ें जो समझ में इसमें नहीं आएंगे आप उसको पूछिएगा, ठीक। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के माध्यम से हमने यहाँ पे क्या किया, वन थर्टी टू के वी को थर्टी थ्री के वी में कन्वर्ट कर लिया। और ये कन्वर्टर कहाँ, कन्वर्जन कहाँ हुआ, सेकेंडरी Transmission में, ठीक है। सेकेंडरी Transmission में ये होता है one thirty two, thirty two K V को हमने थर्टी थ्री के वी में यहाँ कन्वर्ट किया। अब थर्टी थ्री के वी जो हुआ वो हमको रिसीविंग स्टेशन में मिल गया, ठीक। इलेवन के वी जो था हमारा थर्टी थ्री के वी में कन्वर्ट होकर के रिसीविंग स्टेशन तक पहुंच गया है। अब इस रिसीविंग स्टेशन में जो हमारा थर्टी थ्री के वी हमको मिलता है, इस थर्टी थ्री के वी को हम इलेवन के वी में कन्वर्ट करके स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के माध्यम से इलेवन के वी में कन्वर्ट करके आगे सब स्टेशन को भेजते हैं, ठीक है। जब सब स्टेशन को हमने इलेवन के वी भेज दिया तो अब ये सब स्टेशन क्या करता है, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन के माध्यम से, ये प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन के माध्यम से ये सब स्टेशन इलेवन के वी को डिस्ट्रीब्यूट करता है, ठीक। इलेवन के वी को four, uh, fifty volt step down transformer के माध्यम से कन्वर्ट होता है यहाँ पे, और इसके बाद इसको आगे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इलेवन के वी को हम लोग, अ, जैसे दो एरिया में हम लोग को भेजना होता है, एक होता है इंडस्ट्रियल एरिया में, एक होता है रूरल एरिया में, यानी गांव में भी भेजना होता है और औद्योगिक क्षेत्र में भेजना होता है। तो वहाँ पर उनके उपयोग के हिसाब से जहाँ पे जिसकी जितनी ज़रूरत पड़ती है उस हिसाब से वहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। यानी हमारा जो Transmission होता है, जब प्राइमरी Transmission और सेकेंडरी Transmission होता है, इसके बीच जो हमारी लाइन आ रही होती है उसमें हम कोई कनेक्शन, कोई डिस्ट्रीब्यूशन नहीं करते हैं, कोई भी शाखा हमारी नहीं होती है कनेक्शन के लिए, ठीक है। कनेक्शन कहाँ शुरू होता है हमारा, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन पर। जब हम, हमें इलेवन के we step down transformer के माध्यम से यहाँ मिल जाता है सब स्टेशन पर, तब इस इलेवन के वी को हम क्या करते हैं, आगे हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन के माध्यम से और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के माध्यम से। इस इलेवन के वी को फोर फिफ्टी वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर के माध्यम से। फिर इस फोर फिफ्टी वोल्ट को हम कंज्यूमर्स तक पहुंचाते हैं जिसको जितनी आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये जो हमारा है ये पूरा सिस्टम जो है जनरेटिंग सिस्टम से लेकर के कंज्यूमर तक किस प्रकार से हम बिजली को पहुंचाते हैं, ये उसका पूरा ब्लॉक डायग्राम है। तो इसे आप लोग अच्छे से बना लीजिएगा और जी जो जो टर्म्स इसमें लिखे हो गए हुए हैं उसको समझ लीजिएगा अच्छे से। बाकी जो टर्म्स हैं इसमें primary Transmission, secondary Transmission, primary distribution, secondary distribution, इसके बारे में भी हम लोग लिखवाएंगे आपको, ठीक है। तो पहले आज आप लोग इस ब्लॉक डायग्राम को अच्छे से बना करके जितने भी इसमें रेटिंग लिखे हुए हैं उसको अच्छे से समझिए, क्या-क्या इसमें बताया जा रहा है, क्या-क्या कहा गया है। इसमें जो कंपोनेंट्स हैं वो अगर समझ में नहीं आए तो उसे एक बार ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि क्या इसके बाद जो इसमें कंपोनेंट्स हैं उसके बारे में हम लोग लिख लेते हैं। जो जो कंपोनेंट्स हैं उसके बारे में आप लोग को लिखवा दिया जाएगा। ये सामने जो स्क्रीन पे नोट्स दिखाए गए हैं इसके माध्यम से, ठीक। तो आज पहले आप लोग इसको क्लियर कर लीजिएगा जितने भी ये जो ब्लॉक डायग्राम में कंपोनेंट्स हैं उसको। उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे Transmission and distribution of electrical power जो हमारा सब्जेक्ट है इसके जो टर्म्स हैं, यानी कि सिंक्रोनस जनरेटर, यानी जो जनरेशन होता है ये, जहाँ जनरेशन हमने दिखाया ना कि जनरेटिंग सिस्टम के पास, जनरेटिंग सिस्टम के माध्यम से हमको क्या बिजली मिलती है, जहाँ पे बिजली का उत्पादन होता है, तो वहाँ पर सिंक्रोनस जनरेटर लगा होता है। तो उस सिंक्रोनस जनरेटर का मतलब वो सिंक्रोनस जनरेटर क्या होता है थोड़ा सा उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद प्राइमरी Transmission सबस्टेशन क्या होता है, सेकेंडरी Transmission सबस्टेशन क्या होता है, क्योंकि यहाँ आप लोग को दिखाया गया था इस ब्लॉक डायग्राम में ना, primary transmission, secondary transmission, primary distribution, secondary distribution, तो ये सभी सब स्टेशन जो होते हैं सभी सब स्टेशन से होकर के गुजरते हैं, ठीक है। प्राइमरी Transmission का अपना सब स्टेशन अलग होता है, सेकेंडरी Transmission का सब स्टेशन अलग होता है, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन का सब स्टेशन जो होता है वो अलग होता है। तो ये सारे सब स्टेशन जो होते हैं अलग अलग होते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे कौन से सब स्टेशन कितनी रेटिंग में होते हैं, कौन कौन से कंपोनेंट्स वहाँ लगे होते हैं, ठीक। तो आज आप लोग पढ़े होंगे जनरेटर के बारे में, यहाँ पर भी थोड़ा सा देख लीजिएगा कि जो सिंक्रोनस जनरेटर होता है वो क्या होता है, यह एक प्रकार का एसी जनरेटर होता है जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में इलेक्ट्रिकल एनर्जी में क्या करता है, चेंज करता है। सभी जनरेटिंग स्टेशन में सिंक्रोनस जनरेटर का यूज़ करते हैं। इसकी विशेषता यह होती है कि इसे स्थिर गति पर चला सकते हैं, ठीक है। यहाँ ये जो सिंक्रोनस जनरेटर है जो कि जहाँ पे बिजली का उत्पादन होता है वहाँ पर ये लगा होता है, ठीक। तो ये क्या होता है यहाँ आप लोगों ने समझा। इसके बाद जो हमारा प्राइमरी Transmission सबस्टेशन होता है, यानी जो हमारा ये प्राइमरी Transmission सबस्टेशन है, जो ये इलेवन के वी को one thirty two K V step up transformer के माध्यम से कन्वर्ट करके आगे भी ट्रांसमिट किया गया, वो क्या होता है कि प्राइमरी Transmission में उत्पन्न की गई Electrical Power को एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा करके चार सौ के वी में चेंज करते हैं, ठीक है। यहाँ पर 400 के वी में चेंज करते हैं, कहीं अपने अपनी आवश्यकता के अनुसार। यहाँ पर 132 के वी में कन्वर्ट किया गया है, तो इसमें कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं होनी चाहिए कि यहाँ 132 है वहाँ पे 400 के वी है, तो ऐसा क्यों है। इसको जितना हमको आवश्यकता होती है उस हिसाब से हम उसको क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करके आगे भेजते हैं जितनी डिस्टेंस होती है, ठीक है। इन सभी टर्म्स को जब हम आगे पढ़ेंगे तो वहाँ आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो प्राइमरी Transmission क्या है कि इसमें प्राइमरी Transmission में उत्पन्न की गई Electrical Power को एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा करके आगे इस चार सौ के में चेंज करते हैं। और सेकेंडरी Transmission सबस्टेशन का काम क्या होता है, सेकेंडरी Transmission में 400 के वी के पावर को या 132 के वी के पावर को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा करके 33 के वी में चेंज करते हैं, उसके बाद पावर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
और प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन क्या होता है? प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन में 33 केवी के पावर को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाकर 11 केवी में चेंज करते हैं, उसके बाद पावर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सबस्टेशन क्या होता है? ये सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन में 11 केवी के electrical power step down transformer को 440 वोल्ट में चेंज करते हैं, उसके बाद पावर को यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये जो आप लोग के ब्लॉक डायग्राम में टर्म्स थे, जितने भी ये ब्लॉक डायग्राम्स के पार्ट्स थे, इसका ये छोटा सा डेफिनेशन यहाँ पे बताया गया है ताकि आप लोग को समझ में आ जाए कि जो यहाँ पे Transmission लाइन है, जो सब स्टेशन है, इसका मतलब क्या है। ठीक, और जो इसके बाद का जो नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट जो अब टॉपिक है, हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। और इसमें जितने भी कन्फ्यूज़न हो आप लोग प्लीज़ पूछिएगा, वरना आप लोग को समझ में नहीं आएगा या आप लोगों का कन्फ्यूज़न हमेशा के लिए फिर रह जाएगा। अगर आज आप लोग इस चीज़ को नहीं समझेंगे तो आगे के टर्म्स को भी समझने में प्रॉब्लम आपको होगी। तो इसलिए बार बार कहा जा रहा है कि आपको इसमें जो चीज़ समझ में नहीं आएंगी उसको ज़रूर पूछ लीजिएगा। ठीक, तो अब लोग नेक्स्ट वीडियो में आगे के चैप्टर पे बात करेंगे, जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा। ठीक है।